Good morning and welcome to the Tar Education friends. Target all rounder के tar education में मैं प्रकाश कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 13 जून 2022। देखेंगे अब तक के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। साथ में देखेंगे ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो आपको औरों से आगे रखेगा। इस क्लास का पीडीएफ आप tar education के इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और tar education के ऑफिशियल वेबसाइट से विजिट करके पीडीएफ और अन्य बहुत सारे स्टडी मटेरियल प्राप्त कर सकते हैं। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जरूर विजिट करें और जुड़ जाएं। दोस्तों, प्रश्न यहाँ हिंदी इंग्लिश दोनों में है और ऑप्शंस भी हिंदी इंग्लिश दोनों में है। आपसे आग्रह है कि क्लास को अंत तक अटेंड करें, तभी आपको इस क्लास का महत्व पता चलेगा। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का class. The first question is, recently which Indian diplomat has been appointed as the envoy to the Secretary General of United Nations? हाल ही में किस भारतीय राजनयिक को संयुक्त राष्ट्र के महासचिव के दूत के रूप में नियुक्त किया गया है? सही जवाब है अमनदीप सिंह गिल। एक्चुअली में जो संयुक्त राष्ट्र संघ है, यूनाइटेड नेशन है, उसके महासचिव जो हैं कौन है? एंटोनियो गुटेरेस। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल सहयोग के कार्यक्रमों के समन्वयन के लिए वरिष्ठ भारतीय राजनयिक अमनदीप सिंह गिल को प्रौद्योगिकी पर अपना दूत नियुक्त किया है। यूनाइटेड नेशंस के बारे में देख लीजिए, शॉर्ट में यूएन कहते हैं। स्थापना इसका 24 अक्टूबर 1945 में, मुख्यालय इसका न्यूयॉर्क है यूएसए में, और सेक्रेटरी जनरल वही हो गए महासचिव एंटोनियो गुटेरस, और इनका कार्यकाल हाल ही में बढ़ाया गया है, तो फिर से न्यूज में है, इनको जरूर याद रखेंगे। ये तो हो गए एक्स्ट्रा फैक्ट्स। आइए प्रश्न पर ही आधारित हम लोग इन सभी ऑप्शंस के थ्रू कुछ हाल फिलहाल के करंट इवेंट्स और महत्वपूर्ण बातें देखते हैं जो आपके एग्जाम्स के लिए काफी महत्वपूर्ण होंगे। साथ में ये देखिए ऑप्शन से हम लोग देखते हैं संदीप प्रधान, ये न्यूज में क्यों है? तो इनको हाल ही में SAI S A I sport authority of India अर्थात भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक का कार्यकाल जो है इनका बढ़ाया गया है। एक्चुअली में ये साई के महानिदेशक पहले से ही थे, इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है, तो फिर से न्यूज में है संदीप प्रधान। साई का फुल फॉर्म मैंने बताया स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया अर्थात भारतीय खेल प्राधिकरण। इसका स्थापना 1984 में और इसका हेडक्वार्टर दिल्ली है और प्रमुख वही हो गए संदीप प्रधान। विनय कुमार सक्सेना, ये न्यूज में क्यों है? तो ये हाल ही में इनको दिल्ली के नए उपराज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है विनय कुमार सक्सेना को। और इनसे पहले दिल्ली के उपराज्यपाल जो थे अनिल बैजल थे, जो अपने निजी कारणों से इस्तीफा दे दिए थे, तब विनय कुमार सक्सेना को इसका उपराज्यपाल नया बनाया गया है। दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल हैं, सभी लोग जानते हैं। और दिल्ली पुलिस कमिश्नर अर्थात दिल्ली पुलिस आयुक्त अभी कौन है? तो वो हैं राकेश अस्थाना, सॉरी इसको अस्थाना।
अस्थाना। और लोकायुक्त दिल्ली के कौन है? तो वो है हरीश चंद्र मिश्रा। ये सभी फैक्ट्स यहाँ से आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है एम मणि मेखलाई, ये कौन है? इनको हाल ही में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के पहली महिला प्रबंध निदेशक और कार्यकारी अधिकारी अर्थात एमडी एंड सीईओ बनाया गया है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की पहली महिला MD and CEO Mani A Mani Mekalai को। तो दोस्तों पहले प्रश्न से ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट्स, ऑप्शंस, ऑप्शन से ये सभी फैक्ट्स हमने दिया। उम्मीद करता हूँ आप लोग को ये पसंद आए होंगे, परीक्षा उपयोगी लगे होंगे। यदि लगे हैं तो प्लीज़ अभी तक वीडियो को लाइक बटन नहीं दबाए हैं तो दबा दीजिए और लास्ट में इसको शेयर करके tar education को का सहयोग करें। जितने भी एजुकेशनल ग्रुप्स हैं, फ्रेंड्स जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनको ये शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और बेल आइकन भी दबा दें। जो लोग पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद, वो लोग केवल लाइक और शेयर कर देंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। What is the rank of India in the FDI rank released by United Nations Conference on Trade and Development UNCTAD recently? हाल ही में United Nations Conference on Trade and Development UNCTAD के द्वारा जारी एफडीआई रैंक में भारत का स्थान क्या है? तो इसमें भारत का रैंक सातवां है। एफडीआई अर्थात फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। जब अपने देश में विदेशों से निवेश आता है, विदेशी अपने देश में इन्वेस्ट करता है तो वो होता है एफडीआई। उसी मामले में भारत का रैंक क्या है? तो सातवां रैंक है। और इसमें अमेरिका तीन सौ सड़सठ बिलियन डॉलर के साथ पहले एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में पहले स्थान पर है और 181 डॉलर बिलियन के साथ चीन दूसरे और 141, 141 डॉलर बिलियन, बिलियन डॉलर के साथ हांगकांग तीसरे स्थान पर है। अंकटाड के बारे में देखिए, United Nations Conference on Trade and Development इसका फुल फॉर्म है। स्थापना 30 दिसंबर 1964 में, हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। नेक्स्ट है what is the where is the Sufi festival celebrated recently? हाल ही में कहाँ सूफी उत्सव मनाया गया है? तो इसका सही जवाब है श्रीनगर। जम्मू कश्मीर के पर्यटन विभाग ने शेरे कश्मीर अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर श्रीनगर में सूफी उत्सव का आयोजन किया है। सूफी उत्सव का उद्देश्य कश्मीर घाटी में सूफियों और ऋषियों की शिक्षाओं को उजागर करना और उनका प्रचार प्रसार करना, ये सूफी उत्सव वहां पे उद्घाटन किया गया है, मनाया गया है। ये तो रहा एक्स्ट्रा फैक्ट्स। आइए इसमें देखते हैं हम लोग ऑप्शन से कुछ महत्वपूर्ण। नई दिल्ली ये न्यूज में क्यों है? तो और दोस्तों दूसरे प्रश्न में मैं ऑप्शन चर्चा करना शायद आप लोग को भूल गया। हम्म, हम्म। चलिए ऑप्शन से मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कुछ इसमें और भी रैंक्स मैंने दिया है। इसमें तो सातवां रैंक हो गया भारत का एफडीआई में। ये फिफ्टी फोर्थ क्या है? तो फिफ्टी फोर्थ जो है हाल ही में विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक अर्थात travel and tourism development index में भारत का रैंक चौवनवा है, फर्स्ट रैंक। ये किसमें किसका है? तो हाल ही में विश्व बैंक के द्वारा जारी विदेशी प्रेषण प्राप्तकर्ता की सूची में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो अपना देश भारत। विदेशी प्रेषण प्राप्तकर्ता तो इसको बोलेंगे फॉरेन रेमिटेंस रिसीवर। अर्थात तो इसका मतलब ये हुआ कि विदेशों से जब अपने इंडिया से या कहीं से कहीं कोई काम करने विदेशों में जाता है, अगर इंडिया से जो लोग जाते हैं जॉब करने, कोई काम करने, मजदूरी करने और काम करके पैसे कमा के इंडिया में भेजते हैं, तो उसी मामले में सबसे ज़्यादा रेमिटेंस पाना, पाने वाला देश पहला कौन है, तो वो अपना देश भारत है, पहला रैंक है इसमें एक सौ पचासवां। ये world press freedom index, world press freedom index ये जारी किया गया है 2022 का, तो इसमें भारत का रैंक क्या है, एक सौ पचासवां है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता इंडेक्स या सूचकांक है ये 2022 का, इसमें भारत का रैंक एक सौ पचासवां है। और जो कि हालांकि भारत इसमें आठ अंकों का इसमें नुकसान हुआ है, क्योंकि पिछली बार रैंकिंग में ये एक सौ बयालीसवें स्थान पर था और इस बार आठ अंकों की गिरावट के साथ एक सौ पचासवें स्थान पर भारत है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 में। और 180 देशों की सूची है और इसमें नॉर्वे पहले स्थान पर है, नॉर्वे नॉर्वे पहले स्थान पर है और अपना देश भारत एक सौ पचासवें स्थान पर है। ये सब याद रखेंगे, ये ऑप्शन में छूट गया था, माफी चाहता हूँ इसके लिए। चलिए अब हम लोग तीसरे प्रश्न में, जैसे कि हम लोगों ने देखा सूफी उत्सव मनाया गया है श्रीनगर में। बाकी ये देखते हैं हम लोग इसी तरह के उत्सव बाकी ऑप्शन से, इसको मैं आपको बताता हूँ। चलिए नई दिल्ली की न्यूज में है तो हाल ही में संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के लिए उत्कर्ष महोत्सव, उत्कर्ष महोत्सव कहाँ मनाया गया है, तो ये नई दिल्ली में इसका आयोजन किया गया है। राजस्थान की न्यूज में है तो गणगौर उत्सव, देखिए हिंदी में इसको मैं लिखता हूँ गणगौर, गणगौर उत्सव ये मनाया गया राजस्थान में। महिलाओं ने के द्वारा घरों और मंदिरों में भगवान शिव और पार्वती की पूजा करके सुख समृद्धि की प्रार्थना की जाती है इस गणगौर उत्सव के द्वारा राजस्थान में। चलिए मणिपुर की न्यूज में है तो हाल ही में सिरुई लिली महोत्सव मनाया गया है, कहाँ पे, मणिपुर में। ये सभी फैक्ट्स आप यहाँ से याद रखेंगे। चलिए और दोस्तों आज का क्लास थोड़ा सा लेट हुआ है, डेली करंट अफेयर्स क्लास, और उतनी मैं समय की इतनी कमी थी कि उस तरह से नहीं जैसे कि डेली उपलब्ध कराया जाता है। थोड़ी सी डाटा आप लोग को मैंने आज कम कम कर कर दिया है क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था। इसी कारण से कल से हम लोग रेगुलर और पूरी जिस तरह से जिस क्लास के लिए tar education जाना जाता है उस तरह से डेली करंट अफेयर्स क्लास को हम लोग करेंगे। एमसीक्यू उसी कारण से मैं आज तीन ही प्रश्न फिट किया था और डाटा भी आप लोग को उतनी नहीं दे पाया आज जितनी सभी प्रश्नों में मैं देता हूँ। चलिए यहाँ से देखते हैं बचे हुए प्रश्न। On which day World Day Against Child Labour has been observed recently? हाल ही में किस दिन बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस मनाया जाता है? 12 जून को ये मनाया जाता है। और देखिए बाल श्रम की वैश्विक सीमा इसे खत्म करने की आवश्यकता करवाई और प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने के उद्देश्य से प्रत्येक वर्ष 12 जून को बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के पहल पर ये बाल श्रम दिवस मनाया जाता है और इसका थीम है बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस 2022 का। देखिए विषय थीम क्या है, तो universal social protection to end child labour. ILO के बारे में देखते हैं, अर्थात बाल श्रम विश्व अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन अर्थात आईएलओ इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना इसका 1919 में, इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है और इसके डायरेक्टर जनरल अर्थात महासचिव गिलबर्ट एफ होंगबो है। आज थोड़ा सा ज़्यादा लेट होने के कारण थोड़ा सा इस इधर भी डाटा भी कम और थोड़ा सा जल्दबाजी में देना पड़ रहा है दोस्तों, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। कल से सब कुछ सुचारू चलेंगे। चलिए, हाल ही में किस देश ने चंद्रमा का नया भू वैज्ञानिक नक्शा जारी किया है? Which country has recently released a new geological map of the moon? तो ये चाइना ने सबसे बृहत और बेहतर ये मैप जारी किया है मून का, चंद्रमा का, और ये अब तक का सबसे विस्तृत मैप है, नक्शा है। इससे पहले पहली बार संयुक्त राज्य अमेरिका कर चुका है, 2020 में ही चंद्रमा का भूवैज्ञानिक नक्शा जारी किया है। चीन की अंतरिक्ष एजेंसी का नाम क्या है? सी एन एस ए। पूछा गया प्रश्न है जीके में, याद रखिएगा। चाइना की राजधानी बीजिंग है, मुद्रा यहाँ पे युआन या रेनमिनबी चलता है। प्रेसिडेंट इसके शी जिनपिंग हैं। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में कहा भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र के मुख्यालय का उद्घाटन हुआ है? ये बोपल, बोपल कहाँ है? ये गुजरात के अहमदाबाद में है बोपल। यहीं पे 10 जून 2022 को प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा ये भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण इन स्पेस केंद्र के केंद्र का मुख्यालय का उद्घाटन किया गया है। चलिए इसमें थोड़ी सी और बातें हैं। यह सरकारी और निजी दोनों संस्थाओं के अंतरिक्ष गतिविधियों का प्रचार, प्रोत्साहन और विनिमय के लिए अंतरिक्ष विभाग का एक स्वायत्त और एकल खिड़की नोडल एजेंसी है। भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण का स्थापना जून 2020 में हुआ था, ये भी याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है, which country has recently announce to announce the abolition of the compulsory death penalty? हाल ही में किस देश ने अनिवार्य मौत की सजा को खत्म करने का घोषणा किया है? ये मलेशिया ने किया है। मलेशिया की सरकार के अनुसार अब अदालतों के विवेक पर मौत की सजा को वैकल्पिक दंड के दंड से बदल दिया जा सकेगा। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है और मुद्रा वहां पे रिंगिट चलता है। प्रधानमंत्री इस्माइल साबरी याकूब हैं। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे आरबीएल बैंक के नए एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है? तो ये आर सुब्रमण्यम कुमार, इनको आरबीआई ने ये स्वीकृति अप्रूवल दे दिया है, इनको आरबीएल बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त करने का। आरबीएल बैंक की स्थापना 1943 में, हेडक्वार्टर मुंबई है। अपनों का बैंक ये इसका टैगलाइन है और वही बन गए आर सुब्रमण्यम कुमार उसके एमडी एंड सीईओ। नेक्स्ट है, हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के द्वारा बहुभाषावाद आधारित भारत प्रायोजित प्रस्ताव को अपनाया गया है जिसमें पहली बार हिंदी भाषा का उल्लेख किया गया है? संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए।
तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए ने बहुभाषावाद पर एक भा, भारत प्रायोजित प्रस्ताव अपनाया है, जिसमें पहली बार हिंदी भाषा का उल्लेख किया गया है। पारित प्रस्ताव में संयुक्त राष्ट्र से हिंदी सहित आधिकारिक और गैर सरकारी दोनों भाषाओं में महत्वपूर्ण संचार और संदेश का प्रसार जारी रखने का आग्रह किया गया है। संयुक्त राष्ट्र की छह आधिकारिक भाषाएं अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रेंच, रूसी और स्पेनिश ये है। ये महत्वपूर्ण पॉइंट है। संयुक्त राष्ट्र की छह आधिकारिक भाषाएं, ये जो मैंने बताया, इसको प्रश्न इसमें से बनते हैं। छह भाषाओं को याद जरूर रखिएगा। हाल ही में छह जून को चीनी भाषा दिवस भी मनाया गया है, नहीं रूसी भाषा दिवस, ये इसका दिवस अलग होता है, वो मैं अभी मिस कर रहा हूँ, आपको याद है तो कमेंट में चलिए बताइए। यूनाइटेड नेशन अर्थात यूएन ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर 1945 में स्थापना है। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका मुख्यालय है। सेक्रेटरी जनरल अर्थात महासचिव एंटोनियो गुटेरस हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, हाल ही में कहा केंद्रीय वित्त मंत्री के द्वारा राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय धरोहर राष्ट्र को समर्पित किया गया है? तो ये पणजी में, गोवा की राजधानी है पणजी, वहीं पे ये निर्मला सीतारमन जो अपने वर्तमान केंद्रीय वित्त मंत्री हैं, इनको इन्होंने राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय धरोहर राष्ट्र को समर्पित किया है। इन्होंने धरोहर देश में अपनी तरह का एक संग्रहालय है जो न केवल देश भर में भारतीय सीमा शुल्क द्वारा जब्त की गई कलाकृतियों को प्रदर्शित करता है, बल्कि आम जनता के ज्ञान के लिए बुनियादी सीमा शुल्क प्रक्रियाओं को भी अपनाता है। गोवा की राजधानी पणजी है, मुख्यमंत्री गोवा के प्रमोद सावंत हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हाल ही में भारत सरकार के द्वारा किस पड़ोसी देश के साथ पुनः बस सेवा शुरू कर दिया गया है? तो ये बांग्लादेश। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण दो पिछले दो साल से भारत और बांग्लादेश के बीच बस सेवा अभी रोकी गई थी, पुनः इसको शुरू करने का घोषणा कर दिया गया है। और ये दोनों देशों के बीच अखौरा, अगरतला और बेनापोल हरिदासपुर चेक पोस्ट के माध्यम से बस सेवाओं का ये आवाजाही होता है। बांग्लादेश के साथ बात है तो देखिए बांग्लादेश की राजधानी ढाका, शेख हसीना प्रधानमंत्री और प्रेसिडेंट वहाँ पे अब्दुल हामिद हैं। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप के द्वारा छोटे व्यवसाय के सहयोग के लिए कौन सी पहल की शुरुआत की गई है? तो ये एस एम बी साथी उत्सव। व्हाट्सएप इंडिया ने छोटे व्यवसायों को अपना व्यवसाय चलाने और डिजिटल माध्यमों से उसको विकास देने के लिए, गति देने के लिए ये व्हाट्सएप के द्वारा एस एम बी साथी उत्सव व्हाट्सएप इंडिया के द्वारा शुरू किया गया है। व्हाट्सएप के पहल का उद्देश्य वही छोटे व्यवसायियों का सहयोग करना। और व्हाट्सएप के बारे में देखिए, इसका स्थापना 2009 में मुख्यालय यूएसए के कैलिफोर्निया के मैनलो पार्क में है और विल काथकार्ट ये इसके सीईओ हैं। और व्हाट्सएप फेसबुक, व्हाट्सएप को फेसबुक ने खरीद लिया है और अब ये फेसबुक के अंडर में ही व्हाट्सएप भी चलता है। बहुत लोगों को ये बात जानकारी नहीं होगी। चलिए, हाल ही में जानवरों के लिए भारत का कौन सा पहला कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लॉन्च किया गया है? ये एनोकोवैक्स। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। जानवरों के लिए पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है ये भारत में बनाया गया है और इसका उद्घाटन यूज करने का केंद्रीय कृषि मंत्री श्री नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा किया गया है। और ये वैक्सीन जो है ICAR national research centre on इक्वाइंस हरियाणा के द्वारा बनाया गया है। कंपनी के अनुसार यह टीका कुत्तों, शेरों, तेंदुओं, चूहों, खरगोशों के लिए भी सुरक्षित है। चलिए दोस्तों, आज थोड़ा सा क्लास लेट हुआ और उस अंदाज में क्लास मैं नहीं दे पाया लेट होने के कारण, जिस अंदाज में डेली करंट अफेयर्स क्लास हम लोग देते हैं, जितनी डाटा और फैक्ट्स स्टैटिस्टिक्स हम लोग देते हैं और एमसीक्यू से बहुत कुछ आप लोग को बता दिया जाता है, तो थोड़ी सी कमी आज की क्लास में है, मैं मानता हूँ लेट होने के कारण। कल से हम लोग इसको सब कुछ सही से लाएंगे, समय पर लाएंगे। हाल ही में जारी अब क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। Which state has secured the first position in the recently released State Food Security Index SFSI? हाल ही में जारी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक में किस राज्य ने पहला स्थान हासिल किया है? सही जवाब इसका जरूर कमेंट में बताएं। कल ही मैंने बताया था, नहीं याद है तो पिछली क्लास देखें या गूगल कर लें और याद भी कर लें और कमेंट में इसे अवश्य, उम, पोस्ट करें। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज का क्लास आप लोग को, इससे पहले आपको बता दूं टॉपिक वाइज क्लास बहुत सारे कराए गए हैं, उसका लाभ उठाएं। काफ़ी अलग अंदाज में, अन्य प्लेटफॉर्म्स के से बिल्कुल अलग अंदाज में है, आप देखिए उसको और उसका लाभ उठाइए। बहुत सारे टॉपिक वाइज क्लास कराए गए हैं करंट और जीके पर आधारित, तो उसे देखिए और पसंद आए तो अन्य दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलिए दोस्तों, आज का क्लास उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। आए हैं तो अब तक लाइक बटन नहीं दबाएं तो लाइक बटन दबा दें और अब इसे शेयर करके tar education का सहयोग करें। और चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब बटन दबा दें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें, जिससे आपको क्लास आगे चल के सभी निश्चित रूप से मिले। जो लोग पहले से सब्सक्राइब कर लिए हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद। आ, वो लोग केवल लाइक और शेयर कर देंगे। चलिए, और इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी जुड़ जाएं सभी अपडेट्स तुरंत पाने के लिए और रेगुलर क्विज वगैरह और अन्य स्टडी मटेरियल पाने के लिए इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और वेबसाइट पर जरूर विजिट करें। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए good bye, all the best.